ओके, देखो तो अभी कि अगर एक वायर डेल्टा एल एक्सपांड होता है तो spring constant और y के बीच में क्या relation है y is force by area, delta L by L आप इस वायर को spring की तरह treat कर सकते हो तो force by delta L spring constant, put करेंगे तो k L by A cross multiply करेंगे, तो k का formula तो इसी के पेस पे अगर मालनो, दो springs parallel में है तो parallel combination में अगर दो springs है आप एक या दो wires हैं, जिनका young modulus y1, y2 है आप यह चाहते हैं कि इन दोनों wires की जगह एक wire लगे, तो equivalent, young modulus अगर आपको निकालना है, तो आप इन wires को spring की तरह treat करें तो मालने spring constant k1, k2 है given y1, y2 होगा, तो parallel combination में k1 plus k2 k1 को young modulus की form में लिखे, y1 a by L, y2 a by L और दो wire की जगह, जब एक wire लगेगी तो उसका area double होगा 2 a, तो यहां से solve करेंगे तो आपके पास y1 plus y2 by 2 उसी तरीके से, अगर series में लगे हुए हैं, दो springs तो series का formula हमने किया हुए already, 1 by ks is 1 by k1 1 by k2, तो actual में question में springs नहीं होगा, actual में wires होगी दो wire series में हैं अब equivalent young's modulus निकलना चाहते हैं, तो यह spring constant का formula लिखें k1 is y a by L, y a by L y a by L, y a by L, y a by L जब एक नई wire लगेगे दोनों की जिगह अब पतली wire चलेगी लेकिन length आपको double करनी पड़ेगी, तो area तो same रखेंगे, लेकिन length l plus l क्या हो जाएगा तो है तो question young's modulus का बट हम उसे क्या करेंगे उसे spring constant की form में solve करेंगे तो जैसे suppose यह एक wire है twisting of a wire बोलते है एक wire है, यही wire इसको यहां से बान दिया, नीचे से twist कर दिया, घूमा दिया such that a point तो वही का वही है पर b point घूमके b dash पे चला गया b, b dash में चला किया such that यह आपके पास अंगल कितना कवर हो गया a, b से a, b dash में 5 और यह अंगल कितना कवर हो गया, b से b dash, theta तो आप एक काम करेंगे आपको theta और 5 में, अगर relation निकालने को आजाए objective में, आप एक नीची वाला triangle लेंगे, तो इसमें आपको बोलेंगे, angle theta is arc b, b dash by radius r, angle is arc by radius तो arc की value आगई उसी तरीके से इस triangle के अंदर phi is b, b dash by इसका radius क्या माना जाएगा L, तो एक नीची वाला triangle angle is arc by radius एक ये वाला triangle angle is arc by radius तो यहां से arc b, b dash b, b dash दो तरीके से आगया दोनों को equate कर लेते हैं, theta or phi का relation आएगा, as such ये कोई पूफ नहीं है, एक objective question हो सकते है, आपको मिल जाए objective question है, तो इसमें theta or phi का relation mark करना था, तो इसमें theta or phi का relation मैं लिख दिया, तो याद नी करना, मतब ये trick है, कि angle is arc by radius से आप इनको equate के जाना आपने, ये question कम से कम NEET में 2-3 बार तो मैंने देखा आता हुआ और mains में भी मैंने इसको एक दो बार देखा, ये important question है, और ये बहुत बार repeat होता है, तो इसके concept को एक minute समझ लेते हैं, देखो देखो, आगे देखो सबसे पहले इस question को start करने से पहले एक काम करेंगे कि एक topic है जिसको भूलते है Thermal Expansion Thermal Expansion ये chapter आएगा रादर Thermodynamics में, Thermal Expansion में ये पढ़ाया जाता है कि कोई भी चीज, कोई भी अगर solid है या liquid है उसको अगर heat करें, तो उसका volume हमेशे expand होता है, ये volume क्या? वह कीज़ी expand होती है Expansion तीन तरीके से होती है या तो lengthwise होती है, या area wise होती है या फिर volume wise होती है जैसे length, मतब जैसे अगर आपके पास एक wire है बहुत पतली wire है of length L आपने इसका temperature बढ़ाया इसकी length लंबी हो गई आपके पास एक disk है area A, thickness नहीं है आपने गरम किया, disk का area बढ़ गया आपके बाद एक solid sphere है आपने area बढ़ाया solid sphere का volume आपने temperature बढ़ाया उसका volume बढ़ गया तो इस type की problem उस chapter में solve करवाई जाती है उसमें यह बताया जाता है कि अगर आपके पास एक wire जिसकी length L है आपने इसका temperature बढ़ा दिया by delta T, increase कर दिया change in temperature किया तो इसकी length बढ़ जाएगी कितनी हो गई? L' तो increase in length कितनी हो गई? L'-L जिसको क्या लिखा जाता है? delta L तो यह observe कि delta L is proportional to L and is proportional to change in temperature तो delta L की value length के साथ proportional है original length पे depend करेगी और rise in temperature पे भी depend करेगी तो को यह तो मैं मानता हूँ कि जितना जादा increase in temperature होगा length भी उतनी जादा बढ़ेगी logic है कोई यह explain करेगा कि original length जितनी बढ़ी होगी increase भी उतना ही बढ़ा होगा सही है? कितनो को सम्झमें आगया में increase हो जाएगा अगर original length 10 km लंभी wire है तो meters में increase होगा यनि कि जितनी जादा original length होगी उतना ही जादा उसका increase भी होगा क्या है point clear है यह तक तो इन्हें अगर हम combine कर लें proportional to L delta T तो delta L is some constant into L into delta T और constant किस पर depend करेगा? material और wire पर क्योंकि कई materials ऐसे होते हैं जो बहुत expand कर जाते हैं और कई materials ऐसे होते हैं जो expand ने करते तो इसलिए यहाँ पर एक constant आएगा और constant होते है alpha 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 होते है coefficient of linear expansion ठीक यह material पर depend करता है जिसका alpha जादा होगा वो temperature increase करने पर उसकी length भी जादा expand हो जाएगी और जिस material का alpha कम होगा delta L कम होगा और जिसका alpha 0 होगा उसका जितना मर्जी temperature increase कर लेना delta L क्या हो जाएगा उसका 0 वो बढ़ेगा ही नहीं length में तो यह formula हम इसमें बनाएंगे जो मैंने बनाया इसको हम use करेंगे और इसमें आप यह भी चेक कर सकते हो जो delta L है उसकी value जो मैंने निकाली वो L into alpha into delta T delta L को लिख सकते है L dash minus L L into alpha into delta T L को right side पे ले जाते है तो आपके पास यह formula बन जाता है जो मैंने इसमें लिखा आपको यह कुछ लिखने की जुरुतनी है next chapter में यह theory printed आपको मिल जाएगी सिर्फ आपको यह formula बताने के लिए मैंने सब कुछ बताया तो आपको यह formula ताकि देखा लगे कि आज के बाद अगर temperature increase करें तो wire की length L dash L के उपर इस तरीके से dependent होती है अब पढ़े question question है अगर steel rod है जिसकी length L है और area A है and Young's modulus Y है coefficient of linear expansion alpha इसका मतलब वो expect कर रहा है कि आपको यह formula आता हो is heated through t degrees celsius find work done by the rod तो normally question में क्या होता है कि एक rod है इसको मैं खीजता हूँ by applying a force of F तो work done क्या होता है half into F into delta L इसमें मैंने force ने लगाई इसमें heat की वज़े से expansion हुआ तो delta L की value मैं heat की वज़े से निकाल सकता हूँ यह मैंने आपको formula करवाया इसे आप open करें L'-L एक तरफ जिसको delta L लिख सकते है तो increase in length की value आ गई इस delta L को आप यहां पर पुट कर देना L alpha T अब आपको क्या चाहिए force क्योंकी question में force ने given question में young's modulus given है तो आप side पर लिखें young's modulus force by area delta L by L delta L को यहां भी replace करें L alpha T replace कर दिया L C L cancel cross multiply करके force निकाल ले force भी alpha की term में आ गई इस force को ठाके यहां put कर दे delta L आपने यहां से put कर दिया दोनों को multiply करे answer आएगा trick समझ में आया trick सिर्फ इतना ही है कि delta L की value को alpha की form में कैसे लिखना है उसके लिए वो formula आपको आना चाहिए क्या यह point clear है यहां तक ठीक बहुत बार आय हुआ question है important है sheet number 106 sheet number 107 यह 107 mark करना प्लीज इस पे 107 देखो इसके अंदर पहला question है a wire can be broken by applying a load of 20 kg weight एक तार को तोड़ा जा सकते अगर इतना weight लगाएं force बताओ कितनी चाहिए to break the wire of twice the diameter एक चीज याग रखना breaking stress material पे dependent है उसकी length और area पे dependent है अगर एक wire को कर दिया force निकालनी है second case में पहले case में force पता है second case में area 4 times area A1 से A1 cancel तो force कितनी required है तोड़ने के लिए 4 times F1 तो F1 question में 20 kg weight है अब force कितनी required है 80 kg weight method clear है आँ तक कि इस type के problem को कैसे handle करना है breaking stress remains तो अगर area जादा होगा तो force भी जादा लगानी पड़ेगी area कम होगा force भी कम लगानी पड़ेगी वैसे भी logically clear है पतली तार है तोड़ना असान है मोटी तार है area बड़ा है तो force जादा लगेगी खीचने के लिए तो stress जादा लगाना पड़ेगा ठीक हां तक जैसे cable that can support a load of W एक cable, एक तार W weight को tolerate कर सकती है cut into two equal parts दो छोड़ी थोड़ी तारे कर ली अब वो कितने weight को उठा पाएगी same W तार की strength, wire की strength उसके material से लेना देना है उसकी length से लेना देना नहीं यह थोड़ी नहीं कि अगर मेरे घर मेरे घर में 3 storied है और मैं lift लगाना चाहता हूँ तो रसी इतनी मोटी होगी और अगर 20 storied है तो रसी मोटी कर देंगे अगर जादा मंजने उठा है मोटी तार लो, उससे क्या lift अगर मैं अपने हाथ से ऐसे उठा दू या कहीं भी 10 storied building में उठा दू तो उससे क्या फर्क पड़ता है तार लंबी करूंगा strength में थोड़ा change आएगा इसलिए वो पहले भी W weight को उठा सकती थी अब अगर दो piece कट गए उस cable के अब भी वो W weight को उठा सकती है यह नहीं कि वो कम weight उठाएगी क्योंकि वो छोटी हो चुकी है अब भी उसकी strength remains same ठीक है अहां तक? तो मतलब answer change मत कर देना W ही रखना है इसमें इसलिए यह answer mark की है नहीं तो लोग confused हो जाते हैं कि change को क्या answer आएगा जैसे wires A and B are made up of same material इसका मतलब young's modelers दोनों के लिए exactly same है A has twice diameter obviously to radius भी twice होगा B से and three time length of B A की length three times length of B if elastic limit is not reached मतलब elastic limit है when each wire is stretched by same tension, same tension का मतलब force की value भी दोनों की, same ratio of energy stored बता नहीं है अब energy stored का मतलब work done? work done per unit volume का formula करवा था half into stress square by y to work done volume right पे चला गया, to work done की value अब एक बार wire number A लेंगे, stress की जगा क्या put करेंगे, force by area A wire का, amongst the modulus तो change ही नहीं हो रख है y A, volume क्या होता है centrical wire का area pi r square into length L first wire के लिए फिर second wire के लिए दोनों को divide करेंगे y same है, force same है radius और length की ratio given है, solve करके work done या energy की ratio आएगे method समझ में आ रहा है, how to apply formula इसका proof बहुत लंब है इसका proof बहुत लंब है जो मैं बताने जा रहा हूं यह तो extra class advance ही चलेगा लेकिन अभी एक shortcut है जो यह mains में और neat में दोनों में आय हुआ question है उन्होंने क्या किया, एक wire ले लिए normally sundrical wire में इधर से और इधर से area होता है same pi r square pi r square वो कहते हैं यह एक tapered wire है conical wire है इधर से तो area pi r 1 square इधर से area pi r 2 square और question में कह दिया कि F4 से हम इने खींच रहे है इसमें length इसकी L है तो बताओ इसमें extension produce कितनी है delta L बताओ तो मैंने young modulus लगाया force by area delta L by L मुझे delta L निकालना था problem एक थी length मुझे पता है problem area की है मैं यहां पर यह confused हूँ कि area pi r 1 square ले या pi r 2 square अगर बराबर area होता पर तो clear था pi r square answer area unequal है तो shortcut लिखें यहां पर shortcut यह है area under root of a1 a2 geometric mean लेना होता है left और right के area का unequal area से तो pi r 1 square pi r 2 square यानि ki pi into r 1 r 2 तो आप area के जगा क्या put करेंगे pi r 1 r 2 यहां से delta L आएगा अब आपको इस shortcut में यह नहीं पता लगेगा कि ऐसा मैंने किया क्यों इसका प्रूफ के लिए और extra class में कराएंगे कभी जब आएगी इसकी बारी properties की उसे प्रूफ आएगा इंटिकेशन ऐसा क्यों करते है पर प्रूफ लंब है आप objective में करी पाएंगे इतना लंबा proof तो बेटर है कि यह shortcut अच्छ कम से कम question तो ठीक करें tapered wire का तो शॉर्टकट लगाएंगे और सीथ objective solve हो जाएगा clear है यहां तक पर मैंने इसका proof ने बताया ऐसा क्यों होता है suppose एक wire है ठीक एक wire है और एक mass M है, चोटा mass M है conical pendulum यहाद है गुल-गुल गुमाते थे तो इस wire का mass small आपको cross section radius of wire capital R given यह wire है, cross section का मतलब यह wala radius capital R तो आपको बताना है इसमें delta L की value क्या होगी अब मैं फिर से young models लगाऊँगा delta L एक तरफ बाकी term एक तरफ, force की जगा क्या पूट करूँगा? Tension, क्योंकि क्या जाएगी? Tension conical pendulum बताया था circular motion तो force इसमें tension है T के तो components है T cos theta T sin theta T cos theta will be equal to mg, तो यहांसे T आगया Tension चाहिए होगी तो T आगया और L तो आपको length of the string L given ही है area में π बड़ा R square चोटा मत पूट कर देना यह वाला area क्योंकि area क्या लेते हैं? wire का cross sectional area cross sectional radius capital R है तो π capital R square answer बसे यह trick है कि area में trick है, लोग 25 चोटा R square use कर देते हैं, जबकि wire का cross sectional area use करना होता है क्या है point clear है और इसके बाद दो चीजें और हैं सिरफ उसके बाद इसको close करते हैं उन में से पहली चीज यह कि अगर length of the wire L1 है ठीक L1 है तो tension wire में T1 है तो अगर length L1 है tension T1 है length अगर मैं खींच के L2 कर दूँ तो tension T2 है तो बताओ original length कितनी है इस wire की क्योंकि tension है तो length obviously बड़ी भी बिलेगी आपको एक चीज कभी change नहीं होगी और वो क्या है तो original length दोनों केस में L है तो यहां से young's models को equate करते है delta L1 क्या होगा नई length L1 original L delta L2 क्या होगा नई length L2 तो यहां से solve करके gross multiply करके L can be calculated ठीक point समझ में आ रहा है कि अगर wire को खींचा जा रहा है और दो case बनाने को कहे जा रहा है tension T1 length L1 tension T2 length L2 तो वासे original length के लिए एक चीज कभी change नहीं होगी और वो क्या है young modelers young modelers कभ change होता है material change होता है clear यहां तक ठीक और last आज का case जो school में पक्का आएगा और बहुत लोग पूछने हैं ऐसे यह रहा which is more elastic steel की rubber बोलो rubber सारों अगल तो जाएगा rubber में steel teacher पूछेगा इतना तो नहीं है ना कि कुछ तो पूछेगा तो सुचना चाहिए steel जादा elastic है आपको यह कैसे rubber band जादा expand हो जता है देखो कैसे तो लिक्यान है क्या steel is more elastic than rubber young's modulus क्योंकि reason young's modulus of steel is greater than young's modulus for rubber जितना high young's modulus होगा उतना substance elastic होगा जितना कम होगा उतना कम elastic होगा अब question यह arise होता है कि young's modulus rubber का कम क्यों होता है जबकि सुनने में तो elasticity जादा लगती है उसका prove भी लिक्यान है देखो क्या young's modulus is force area L and delta L मालो आपने एक steel की wire ली और एक rubber की wire ली जिन पर आपने same force लगाई खीचने के लिए length उनकी same थी area cross section same था तो young's modulus inversely proportional to क्या होगा delta L बताओ जब दो wires लेंगे steel और rubber कौन जादा लंबा हो जाएगा rubber delta L किसका बढ़ा होगा rubber तो y किसका छोटा तो y rubber का क्या हो जाएगा यह लिखा मैने भी y छोटा है क्योंकि delta L कम होगा steel का तो y steel का जादा और अगर steel का y जादा तो steel is more elastic क्या यह point clear है यह लिखके आने आपने देखने में नहीं बोला देखने में rubber लगती है mathematically